हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस मेरे नए वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं स्टूडेंट कक्षा दस 2024 का चित्रकला का पेपर, जो कि स्टूडेंट यही क्वेश्चन पेपर 6 मार्च को बोर्ड एग्जाम में आने वाला है। जितने भी स्टूडेंट कक्षा दसवीं का एग्जाम देने वाले हैं बोर्ड का, उनके लिए यह वीडियो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यदि स्टूडेंट आप इस क्वेश्चन पेपर को देख लेते हैं तो आपके बोर्ड एग्जाम में सत्तर नंबर अवश्य ही पक्के हो जाते हैं। इस वीडियो में स्टूडेंट इस क्वेश्चन पेपर का मैं सोल्यूशन भी कराने वाला हूँ वन बाई वन करके। सो स्टूडेंट आइए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट यहाँ पे आप पेपर कोड देख सकते हैं 830 है और यहाँ पे मार्का देख सकते हैं कैपिटल ब्रैकेट में ईटी है। उसके बाद स्टूडेंट आपको जो समय मिलता है तीन घंटे पंद्रह मिनट का समय मिलता है। पंद्रह मिनट का क्वेश्चन पेपर को पढ़ने के लिए समय दिया जाता है वह तीन घंटे क्वेश्चन पेपर को हल करने के लिए आपको समय दिया जाता है। उसके बाद स्टूडेंट यहाँ पे कुछ सामान्य निर्देश दिए गए हैं जिन्हें आप आसानी से पढ़ सकते हैं। वीडियो को पॉज करके इन निर्देश को आप पढ़ लीजिए। तो स्टूडेंट यहाँ से आप देख सकते हैं आपका खंड क स्टार्ट होता है। तो खंड क में आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ निर्देश दिया गया है, क्या है इस खंड में आलेखन कला अथवा प्राविधिक कला के प्रत्येक 20 बहुविकल्पी प्रश्न हैं, जिनमें से किसी एक के 20 बहुविकल्पी प्रश्नों के उत्तर ओएमआर सीट पर देने हैं। इसका कहने का मतलब क्या है स्टूडेंट, एक इसका भाग आलेखन कला अथवा प्राविधिक कला, दो आपका कला दिया गया जो कि आलेखन कला के 20 बहुविकल्पी प्रश्न दिए गए हैं और एक प्राविधिक कला के 20 बहुविकल्पी प्रश्न दिए गए हैं। दोनों में से कोई एक आपको आंसर देना है, या तो आलेखन कला वाले का आंसर दीजिए या फिर प्राविधिक कला वाले का आंसर दीजिए। तो स्टूडेंट यहाँ से आपका स्टार्ट होता है आलेखन कला। तो आलेखन कला में आप देख सकते हैं सबसे पहला क्वेश्चन क्या है स्टूडेंट, मुख्य रंग कितने होते हैं। तो आप सभी को पता होगा कि जो मुख्य रंग होते हैं वह हमारे तीन प्रकार के होते हैं। इसका यानी पहले का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर दूसरा देख सकते हैं क्या है, इनमें शीतल रंग कौन सा है। शीतल रंग का मतलब होता है स्टूडेंट ठंडा रंग। तो इसमें ठंडा रंग हमारा जो हरा रंग होता है यही हमारा क्या होता है, शीतल रंग होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तीसरा देखते हैं क्या है, निम्न में कौन सा गर्म रंग है। तो गर्म रंग बताना है। तो गर्म रंग वे रंग होते हैं जिसमें लाल रंग का प्रभाव होता है। तो यहाँ पे स्वयं लाल रंग है तो इसका मतलब तीसरे का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौथा देखते हैं क्या है, ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं यह आपको बताना है। तो ओस्टवाल्ड चक्र में स्टूडेंट आठ रंग होते हैं, जो कि चौथे का ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। उसके बाद स्टूडेंट हम छठवां क्वेश्चन देखते हैं, तटस्थ रंग कौन सा है। तो आप सभी को पता होगा कि जो तटस्थ रंग होते हैं वो हमारा सफ़ेद व काला होते हैं, इन्हें तटस्थ रंग बोला जाता है। तो स्टूडेंट आइए अब अगले पेज पे चलते हैं, जो कि क्वेश्चन नंबर सातवां देखते हैं क्या है। तो स्टूडेंट यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर सातवां क्या है, प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन से हैं। तो आपको बताना है कि प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन से होते हैं। तो यहाँ पे स्टूडेंट आप देख सकते हैं आपके पास चार ऑप्शन है। पहला क्या है, हरा, आसमानी, पीला, और दूसरा है लाल, नीला, पीला। तो यही वाला जो ख वाला ऑप्शन है यह हमारा सही हो जाएगा, यानी कि जो प्राथमिक रंग होते हैं वो लाल, नीला, पीला होते हैं।
उसके बाद स्टूडेंट अब हम आठवां क्वेश्चन देखते हैं। आठवां क्वेश्चन क्या है? आठवां क्वेश्चन हमसे पूछा है कौन से रंगों का माध्यम पारदर्शी होता है। तो आप सभी को पता होगा कि जो स्टूडेंट हमारा तैल रंग होता है यह हमारा क्या होता है? पारदर्शी होता है, यानी कि इसका माध्यम पारदर्शी होता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं जो कि क्वेश्चन नंबर नौ है। तो क्वेश्चन नंबर नौ क्या है? सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा है? तो आप सभी को पता होगा कि जो सफ़ेद का विरोधी रंग होता है वो हमारा काला होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर क इसका सही हो जाएगा, जो काला। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं क्या है। तो क्वेश्चन नंबर दस में आप देख सकते हैं लाल रंग में नीला रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनेगा। स्टूडेंट वीडियो को पॉज करके आप इसका आंसर देखिए, इसके बाद वीडियो को ऑन करिएगा ताकि आपको पता चल सके कि आपने सही बताया है या फिर गलत। तो लाल रंग में नीला रंग मिलाने से स्टूडेंट बैंगनी रंग बनता है, जो कि ऑप्शन नंबर क वाला इसका सही हो जाएगा। उसके बाद आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है? पीले रंग में लाल रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनेगा, यह आपको बताना है। यदि हम पीले में लाल रंग मिलाते हैं तो कौन सा रंग बनेगा, तो इसका भी आंसर आपको सोच के बताना है, उसके बाद आंसर देखना है। तो यहाँ पे आप आंसर देख सकते हैं, यदि हम पीले रंग में लाल रंग मिलाते हैं तो यह नारंगी बनेगा, जो कि ऑप्शन नंबर क है, सही हो जाएगा। उसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह क्या है? द्वितीयक रंग कितने होते हैं? तो आप सभी को पता है कि जो द्वितीयक रंग होता है वो हमारे तीन होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर घ इसका सही हो जाएगा। उसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या है? पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा है? तो पीले रंग का विरोधी रंग स्टूडेंट ये हमारा नीला होता है। एक्चुअली में पीले रंग का विरोधी रंग तो होता है बैगनी, लेकिन इसमें बैगनी आंसर नहीं दिया है, ऑप्शन में ही बैगनी नहीं दिया है, तो इसलिए यह ऑप्शन हमारा हो जाएगा क वाला, नीला हो जाएगा। उसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं। इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? यह भी आपको पता होगा कि इंद्रधनुष में हमारे सात रंग होते हैं, इसका मतलब कि ऑप्शन नंबर क सही हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं। कला शब्द किस भाषा का है? तो यह आपको पता होगा कि जो कला शब्द है यह हमारा संस्कृत भाषा का है, इसका कहने का मतलब ऑप्शन नंबर क सही हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है? तो इसमें आप ऑप्शन देख सकते हैं कि टू बी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या है? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह देख सकते हैं, कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा हल्की होती है, यह भी आपको बताना है। तो स्टूडेंट ऑप्शन में देख सकते हैं कि जो टू एच पेंसिल होती है इससे बनाई गई रेखा हल्की होती है, इसका मतलब ऑप्शन नंबर क इसका सही हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह क्या है। तो क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में आप देख सकते हैं, फूल और कली के बाहरी रेखाओं को बनाने के लिए किस नंबर के ब्रश का उपयोग करना चाहिए, यह बताना है। तो फूल और कली के बाहरी रेखाओं को बनाने के लिए स्टूडेंट जो पतला ब्रश होता है हम उसका यूज करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि टू नंबर का ब्रश हम यूज करते हैं फूल और कली के बाहरी रेखाओं को बनाने के लिए, तो इसका ऑप्शन नंबर क सही हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या है, बनावट की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं यह आपको बताना है। तो स्टूडेंट बनावट की दृष्टि से आलेखन हमारे दो प्रकार के होते हैं, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन नंबर ख इसका सही हो जाएगा।
उसके बाद लास्ट क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट, लास्ट क्वेश्चन क्या है, छत के केंद्र को अलंकृत करने के लिए कौन सा आलेखन उपयुक्त होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर स्टूडेंट आपको कमेंट बॉक्स में देना है, यानी स्वयं बताना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं चार ऑप्शन आपके पास दिया गया है, केंद्रीय आलेखन, कोने का आलेखन, किनारे का आलेखन, इनमें से कोई नहीं। इनमें से आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। तो इस प्रकार से यह लास्ट क्वेश्चन आपके लिए हमने छोड़ दिया है होमवर्क के रूप में। तो आइए स्टूडेंट अब हम आगे देखते हैं कि आगे किस प्रकार का क्वेश्चन दिया गया है, जो कि स्टूडेंट हमने इस आलेखन वाले को कर लिया। आलेखन कला से जो 20 बहुविकल्पी क्वेश्चन दिए थे उनको हमने हल कर लिया। उसके बाद स्टूडेंट यहाँ पे आपका आ जाता है आगे अथवा प्रावैधिक कला, यानी प्रावैधिक कला आ जाता है जो कि 20 बहुविकल्पी क्वेश्चन है। आपको या तो आलेखन कला वाला 20 बहुविकल्पी क्वेश्चन करना है या फिर प्रावैधिक कला वाला 20 बहुविकल्पी क्वेश्चन करना है। तो स्टूडेंट वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो इस वीडियो में हम क्या करेंगे, सिर्फ आलेखन कला का जो 20 बहुविकल्पी क्वेश्चन है जो हमने देखा सिर्फ वही देखेंगे। इसमें हम प्रावैधिक कला का सोल्यूशन नहीं देखेंगे। इसकी अगली वाली जो वीडियो आएगी उसमें हम इन सारे क्वेश्चनों का सोल्यूशन कराएंगे। इसमें आप सिर्फ क्वेश्चन भर अपना देख लीजिए। तो इस प्रकार से वीडियो को पॉज करके आप क्वेश्चन देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर एक से पाँच तक। उसके बाद इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर छः से ग्यारह तक क्वेश्चन देख सकते हैं, इसमें क्या क्या दिया गया है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह यहाँ पे क्या दिया गया है इसको देख सकते हैं। इसकी अगली वाली जो वीडियो आएगी स्टूडेंट उसमें इन सारे क्वेश्चन का हम क्या करेंगे, सोल्यूशन कराएंगे जो कि प्राविधिक कला है। तो क्वेश्चन नंबर तेरह, चौदह, पंद्रह, क्वेश्चन नंबर सोलह, सत्रह, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, उन्नीस, बीस। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर बीस तक आप क्वेश्चन देख सकते हैं और वीडियो को पॉज करके इनको सॉल्व भी कर सकते हैं कि किसका क्या आंसर होगा। उसके बाद स्टूडेंट आइए अब हम आगे देखते हैं। तो आगे स्टूडेंट यहाँ से स्टार्ट होता है हमारा खंड ख। तो खंड ख में आप देख सकते हैं क्या लिखा गया है, खंड ख के प्राकृतिक दृश्य चित्रण अथवा आलेखन कला अथवा प्राविधिक कला में से केवल एक का ही चित्रण करना है। यानी कि इसमें हमें क्या करना है, जो कि प्राकृतिक दृश्य चित्रण है या फिर अथवा करके दिया है आलेखन कला अथवा प्राविधिक कला, तीनों में से किसी एक भाग को ही इसमें हमें क्या करना है, हल करना है स्टूडेंट। इस बात को आपको विशेष ध्यान देना है कि तीनों में से किसी एक ही भाग को हमें हल करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्राकृतिक दृश्य चित्रण में क्या दिया गया है, इसमें क्वेश्चन को पढ़ सकते हैं, इसमें क्या दिया गया है। दिए गए ड्राइंग शीट पर बाईस गुणे अठारह सेंटीमीटर के आयत में ग्रामीण सूर्योदय का दृश्य चित्रण कीजिए। खेत की ओर जाते हुए किसान का चित्र तथा आकाश में कुछ पक्षी, गांव की झोपड़ियों तथा कुएं के पास घास चरती एक गाय का चित्र बनाइए। चित्रांकन में वाटर कला या पेस्टल रंगों का प्रयोग करें। चित्रांकन करते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान दीजिए। पहला है जो क है, सही संरचना एवं परिप्रेक्ष्य होगा तो दस नंबर इसका मिलेगा आपको। संयोजन सही होगा तो पाँच नंबर। सुसंगत रंगों का प्रयोग करेंगे तो दस अंक। आकर्षण बनाएंगे कला तो पाँच नंबर मिलेगा। कुल मिला के यहाँ से आपको तीस नंबर मिल जाएगा। उसके बाद यदि आपको यह नहीं बनाने आ रहा है तो आप इसको बना सकते हैं, जो आलेखन वाला भाग है। तो आलेखन को पढ़ सकते हैं क्या दिया गया है। दिए गए ड्राइंग शीट पर सोलह गुणे बारह सेंटीमीटर के आयत में खिड़की के पर्दे के लिए एक इकाई वाला लयबद्ध आलेखन चित्रित कीजिए, जिसमें किसी भारतीय पुष्प, कलियों एवं पत्तियों का सुंदर संयोजन हो। आलेखन में मछली का लयपूर्ण संयोजन हो तथा रंग योजना उत्तम हो। आलेखन में कम से कम तीन संगति वाले जल रंगों का प्रयोग कीजिए।
आलेखन में निम्न बिंदुओं पर विशेष ध्यान दीजिए। यदि इकाई की मौलिकता सही होगा तो दस नंबर मिलेगा, लयात्मक रेखांकन होगा तो पाँच नंबर, उत्तम रंग संगति होगा दस नंबर, आकर्षण होगा कला तो पाँच नंबर, यानी कुल टोटल मिला के तीस नंबर इससे भी आपको मिल जाएंगे। यदि आपको यह वाला भी नहीं आ रहा है तो यहाँ पे आप अथवा करके प्रावैधिक कला दिया गया है, जो कि यह भी टोटल तीस नंबर का है, तो आप देख सकते हैं। इसमें नोट में क्या दिया गया है, निम्नलिखित पाँच प्रश्नों में से किन्हीं तीन के उत्तर दीजिए। तो स्टूडेंट इसमें टोटल पाँच प्रश्न दिए गए हैं, जो कि आप देख सकते हैं क ख ग। तीन क्वेश्चन स्टूडेंट आपने यहाँ पे देख लिया। अब हम यहाँ पे चौथा पांचवा क्वेश्चन देखते हैं, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं यह आपका चौथा है और यह वाला पांचवा क्वेश्चन है। उसके बाद स्टूडेंट यहाँ पे आ जाते हैं जो कि खंड ग है। खंड ग में हमारा सबसे पहले स्मृति चित्रण है, जो कि आप देख सकते हैं। इसमें दूसरा क्या लिखा गया है, इस प्रश्न के दो भाग हैं, क तथा ख, दोनों ही भागों के चित्र बनाना अनिवार्य है। तो यहाँ पे इसमें क है और यहाँ पे ख है, तो देख सकते हैं क में क्या लिखा गया है, निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्रण पेंसिल के माध्यम से बनाइए, चित्र की माप 15 सेंटीमीटर से कम न हो। तो इसमें क्या बोला है, इसमें आपको चार ठे ऑप्शन दिया गया है, चार ऑप्शन में से कोई एक ही बनाना है, जो कि स्टूडेंट यदि एक बनाते हैं तो दस नंबर यहाँ से आपको मिल जाएंगे। उसी प्रकार से यहाँ ख में देख सकते हैं क्या लिखा गया है, निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्रण पेंसिल के माध्यम से बनाइए, चित्र की माप 15 सेंटीमीटर से कम न हो। इसमें चार ऑप्शन है, चार में से कोई एक ही बनाना है, यहाँ से भी आपको दस नंबर मिल जाएंगे। यदि आप स्टूडेंट यह स्मृति चित्रण वाला नहीं कर पा रहे हैं तो यहाँ पे आपके पास अथवा करके एक दूसरा ऑप्शन दिया गया है, जो कि आप देख सकते हैं दूसरे का क है। इसमें क्या लिखा है, भारतीय चित्रकला की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए, संक्षेप में कीजिए, जो कि यहाँ से दस नंबर मिलेगा। यदि आप इसको नहीं कर पा रहे हैं तो अथवा करके यहाँ पे दिया गया है, अजंता की गुफाओं के विषय में संक्षेप में लिखिए, दस नंबर इससे मिल जाएगा। यदि आप इसको भी नहीं कर पा रहे हैं तो अथवा करके यहाँ पे दिया है, भारतीय चित्रकला में रंगों का प्रयोग एवं महत्व बताइए। इसका मतलब है स्टूडेंट तीनों में से कोई एक ही आपको हल करने हैं और यहाँ से दस नंबर मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि दूसरे का ख है, तो दूसरे का ख भी आपको करना है। तो इसमें स्टूडेंट देख सकते हैं पांच क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं और पांच क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं, जो कि इसमें देख सकते हैं क्या दिया गया है, निम्नलिखित प्रश्नों में चार विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प चुनकर क्रमवार लिखिए। तो यहाँ से स्टूडेंट देख सकते हैं फर्स्ट से पांचवा क्वेश्चन यहाँ तक दिया गया है और दूसरे में भी पांच क्वेश्चन, दस नंबर टोटल यहाँ से आपको मिल जाएंगे। तो इस प्रकार से स्टूडेंट बोर्ड एग्जाम में आने वाले 2024 कक्षा दसवीं चित्रकला का क्वेश्चन पेपर हमने देखा। सो स्टूडेंट वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहे। स्टूडेंट इसकी अगली वाली जो वीडियो आएगी उसमें हम प्रावैधिक कला भाग का बीस बहुविकल्पी क्वेश्चन को हल करेंगे।